हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपके साथ one shot रिवीजन लेके आया हूँ कॉस्ट चैप्टर की, on the request of all student. देखिए जी, कॉस्ट फटाफट मेरे साथ लिखना चालू करेंगे। कॉस्ट, कॉस्ट होता क्या है? कॉस्ट दो चीजों का सम टोटल होता है। कौन कौन सी कॉस्ट का? एक्सप्लिसिट कॉस्ट और इम्प्लिसिट कॉस्ट। कॉस्ट किसका सम टोटल होता है? Explicit cost plus implicit cost. Explicit cost हम किसे बोलते हैं? देखो जी, कॉस्ट दो चीजों का सम टोटल होता है। कौन कौन सी दो चीजों का? एक्सप्लिसिट एंड इम्प्लिसिट कॉस्ट। ठीक है, और एक चीज ध्यान रखना बच्चों, ये जो मैं हाँ, आपको करवा रहा हूँ पूरा one shot में कॉस्ट पूरा रिवाइज हो जाएगा, one, one two all. Explicit cost वो होती है जो भी हम एक्चुअल में क्या करते हैं, इनकर्ड करते हैं। जो भी कॉस्ट हम एक्चुअल में क्या करते हैं, इनकर्ड करते हैं। अंदर हम्म, गेट बंद कर देते हैं। हाँ तो आगे कर देते हैं, बैठो। ठीक है, दो तरह की, अरे चेयर इधर लगा लेना। कॉस्ट दो तरह की होती है, एक एक्सप्लिसिट और एक क्या होती है, इम्प्लिसिट। एक्सप्लिसिट वो होती है जो एक्चुअल में क्या करते हैं, इनकर्ड। जो भी कॉस्ट हम एक्चुअल में क्या करते हैं, इनकर्ड करते हैं। इनकर्ड का मतलब क्या करते हैं, खर्च करते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, एक्सप्लिसिट कॉस्ट। और एक क्या होती है, इम्प्लिसिट कॉस्ट, जो भी ओनर की सेल्फ सप्लाइड होती है। जो भी कॉस्ट ओनर की सेल्फ सप्लाइड होती है उसे क्या बोलते हैं, इम्प्लिसिट कॉस्ट। और जो भी हम एक्चुअल में इनकर्ड करते हैं उसे क्या बोलते हैं, एक्सप्लिसिट कॉस्ट। मीनिंग समझ आ गया? ठीक है, नेक्स्ट, एक्सप्लिसिट कॉस्ट को हम बुक्स ऑफ अकाउंट में क्या करते हैं, रिकॉर्ड। बुक्स ऑफ अकाउंट में क्या करते हैं, रिकॉर्ड। लेकिन इम्प्लिसिट को हम बुक्स ऑफ अकाउंट में रिकॉर्ड नहीं करते। डेप्रिसिएशन कौन सी कॉस्ट होगी, एक्सप्लिसिट इम्प्लिसिट? बताओ, डेप्रिसिएशन क्या खर्च करते हैं? नहीं। क्या ओनर की सेल्फ सप्लाइड होती है? नहीं। तो फिर कौन सी कॉस्ट लें, उसे हम अकाउंट में रिकॉर्ड करते हैं, तो कौन सी कॉस्ट बन जाएगी, एक्सप्लिसिट। समझ आ गया? अच्छा, मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ। हाँ, पहले एक्सप्लिसिट को डायरेक्ट कॉस्ट बोलते हैं, इम्प्लिसिट को क्या बोलते हैं, इनडायरेक्ट कॉस्ट। ठीक है, फटाफट कॉस्ट का मीनिंग लिखो। कॉस्ट का मीनिंग क्या होता है? Cost is the sum total of, क्योंकि यहाँ से ना हर स्कूल में फाइनल्स में वन मार्कर क्वेश्चन आ ही रहा है एक्सप्लिसिट इम्प्लिसिट से, तो इसलिए मैं थोड़ा सा बस पाँच मिनट से ऊपर नहीं लूँगा टॉपिक पे। फिर <clears throat> कॉस्ट किसका सम टोटल होता है? Cost is the sum total of actual expenditure. Cost is the sum total of actual expenditure incurred on input.
Cost is the sum total of actual expenditure incurred on input and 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 imputed value of and imputed value of services provided by the owner and imputed value of services provided by the owner. Cost किसका सम टोटल होता है? Cost is the sum total of actual expenditure incurred on input. Cost किसका सम टोटल होता है? जो भी हमने एक्चुअल एक्सपेंडिचर किया किसमें? इनपुट पे। And imputed value of services provided by the owner. ये इंप्यूटेड वर्ड का मतलब क्या होता है? एस्टिमेटेड। इंप्यूटेड वर्ड का मतलब क्या होता है? एस्टिमेटेड। तो कॉस्ट दो चीजों का टोटल होता है, एक्सप्लिसिट और इम्प्लिसिट। अब मैं क्वेश्चन बोलता जाऊँगा, आंसर कैसे लिखना है वो बताना। बोलूं क्वेश्चन? फटाफट सुनते आना। A person taken a shop on rent. A person taken a shop on rent and manage the business by himself and manage the business by himself. Identify explicit and implicit cost. Rent जो पे कर रहा है वो कौन सी कॉस्ट हो गई? एक्सप्लिसिट, रेंट ऑफ शॉप, ठीक है। और खुद बिजनेस को मैनेज कर रहा है, क्या खुद से रैली लेगा? नहीं, वो कौन सी कॉस्ट हो गई? इम्प्लिसिट। तुमने बोल दिया उसे, ठीक है नहीं? तो शॉप जो रेंट पे ली है वो कौन सी कॉस्ट हो गई? एक्सप्लिसिट। कौन सी कॉस्ट हो गई? एक्सप्लिसिट। <clears throat> तो बच्चों एक्सप्लिसिट कॉस्ट क्या हो गई? रेंट ऑफ शॉप, जो मैंने एग्जांपल लिया। अब मेन ये तो हर बच्चा लिख लेता है, इम्प्लिसिट को लिखने में दिक्कत होती है, इम्प्लिसिट की एक्सप्लेनेशन। तो इसे लिखते हैं इंप्यूटेड। इंप्यूटेड वर्ड हमेशा लिखना, इंप्यूटेड की जगह अगर लिखना चाहो देसी वर्ड तो एस्टिमेटेड होता है। Imputed value of service provided by the owner. तो इम्प्लिसिट कॉस्ट कौन सी होती है? Imputed value of service provide by the owner. तो जो भी ओनर सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है वो कौन सी कॉस्ट हो गई? इम्प्लिसिट। कौन सी कॉस्ट हो गई? इम्प्लिसिट। तो वो अपने लैंड पे अगर बिजनेस कर रहा होता तो क्या होती वो? Implicit cost. क्या लिखा है? आप person taken a shop on rent and manage the business by himself. तो हिमसेल्फ मैनेज कर रहा है तो जो वो सर्विस खुद प्रोवाइड कर रहा है वो कौन सी हो गई? इम्प्लिसिट। या आप लिख सकते हो imputed value of service provide by the owner या imputed salary of service provide by the owner. ये लाइन सब में आ जाएगी। अगर जैसे लिखा होता a person hires a manager, a person hires a manager to look after the business of, ठीक है, ऐसे लिखा हो, and business is carried by on, on his own land, ऐसे वर्ड लिखो, बिजनेस उसके खुद पे लैंड है, तो मैं क्या लिखूँगा? Imputed value of service provide by the owner, या लिखूँगा imputed rental value of service provide by the owner. यानी ये लाइन इंप्लिसिट की हर जगह लग जाएगी, हर जगह।
इम्प्लिसिट का कोई भी आ जाए सब में ये लाइन घुसा देना।
तो सर उसमें एक्सप्लिसिट तो होगा ही सर।
हाँ उसमें होगा ना, मैनेजर जो हायर किया उसकी सैलरी क्या होगी, एक्सप्लिसिट। मैं एक मिनट, अब मेरे को एक बार पहले बोलने देना, मैं ना पहले मैं बोल लूँ दो तीन क्वेश्चन नोट सुन लेना मुझे। A person starts a business by his own saving, by his own saving, ठीक है, and hires a manager to carry out his business. अब बताओ, अपने पैसों से उसने बिजनेस चालू किया, क्या अपने पैसे पे इंटरेस्ट चार्ज करेगा? कौन सी कॉस्ट हो गई? तो क्या लिखेंगे इम्प्लिसिट में? Imputed value of service provided by the owner या इंप्यूटेड इंटरेस्ट वैल्यू प्रोवाइडेड। तो आप ये लाइन लिख दो, पूरे मार्क्स मिलेंगे। और जो मैनेजर को हायर की है उसकी जो सैलरी होगी वो कौन सी कॉस्ट होगी? एक्सप्लिसिट। आप कर लोगे क्वेश्चन? हाँ जी, एक्सप्लिसिट इम्प्लिसिट समझ आ गया पक्का जी? अच्छा, ये था एक्सप्लिसिट और मीनिंग भी समझ आ गया कॉस्ट का। अब मैं बात करता हूँ नेक्स्ट, चलूं आगे। एक इसका न्यूमेरिकल भी है, अगर इसे डिटेल में समझना हो, इसका न्यूमेरिकल देखना एक्सप्लिसिट इम्प्लिसिट का, तो मेरी ऐप पे वीडियोस पे डिटेल में है। वैसे मुझे नहीं लगता फाइनल में पूछना चाहिए वो न्यूमेरिकल, लेकिन किसी का पता नहीं है, मुश्किल न्यूमेरिकल है, उसमें हिडन है कुछ, तो वो देख लेना। जैसे उसमें एक ये पॉइंट है न्यूमेरिकल में, आप लिखा होगा बिजनेस में हमने कितना पैसा इन्वेस्ट किया, 2000, और हमने बोरो कितना किया, 1500। तो बोरिंग पे तो जो इंटरेस्ट होगा वो कौन सी कॉस्ट होगी, एक्सप्लिसिट होगी। बोरिंग जो हमने किया उस पे जो इंटरेस्ट होगा वो क्या होगी, एक्सप्लिसिट। अब इसमें हिडन क्या है, 2000 इन्वेस्ट किए, 1500 कितना किया है, बोरो, तो 500 रुपए किसका लगा है, ओनर का। 500 रुपए किसका लगा है, ओनर का। तो जो ओनर का पैसा होगा उसका जो एस्टिमेटेड इंटरेस्ट की वैल्यू होगी वो क्या होगी, इम्प्लिसिट। सपोज करो बोरो किया होता 12% पे, तो 1500 का 12% कितना होता, 180। ये तो कौन सी कॉस्ट हो जाती, एक्सप्लिसिट कॉस्ट। अरे डिटेल में मैंने ऐप में बताया हुआ, टाइम लगता है इस पे क्योंकि मैं वन शॉट करवा रहा हूँ, फिर भी सुन लो एक बार दोबारा बता रहा हूँ। इन्वेस्ट किया कितना, 2000, बोरो कितना किया, ठीक है जी। तो बोरो जो की है 12% इंटरेस्ट पे की है, बोरिंग तो खर्चा नहीं होता, बोरिंग का जो इंटरेस्ट होगा 1500 का 12% इंटरेस्ट कितना होगा, 180। ये कौन सी कॉस्ट हो गई, एक्सप्लिसिट। कौन सी हो गई, एक्सप्लिसिट। और मैंने 2000 इन्वेस्ट किया, 1500 बोरो किया, तो हम क्या मान के चलेंगे, 500 रुपए किसने लगाया होगा, ओनर का। अब ओनर का पैसा जो होगा वो खर्चा नहीं है, ओनर के जो पैसे का एस्टिमेटेड इंटरेस्ट की वैल्यू है वो क्या बन जाएगी, इम्प्लिसिट। वो क्या बन जाएगी, इम्प्लिसिट। समझ आ गया? तो 500 का 12%। समझ आ गया एक्सप्लिसिट और इम्प्लिसिट, ठीक है जी। बस वैसे इतना मुश्किल ये वाला मेरे को नहीं लगता अब आएगा फाइनल में, फाइनल में यही आएगा, लेकिन फिर भी मैंने पॉइंट बता दिए, ठीक है। इसका सेम न्यूमेरिकल कोर्स के फर्स्ट पार्ट की वीडियो में है ऐप पे। अब आ जाओ नेक्स्ट, कॉस्ट दो तरह की होती है, कौन कौन सी होती है, एक फिक्स कॉस्ट और एक क्या होती है, वेरिएबल।
अब सुनते चले जाना, मैं पूरा वन shot में करवा दूँगा सारे डायग्राम सब कुछ। हम्म। अच्छा, फिक्स कॉस्ट कौन सी होती है? रेंट। फिक्स कॉस्ट कौन सी होती है बच्चों? कौन कौन सी होती है फिक्स कॉस्ट? एक क्या होता है? रेंट। एक क्या होता है? इंटरेस्ट। ठीक है जी। चाहे मैं एक यूनिट बनाऊँ, चाहे दस बनाऊँ, चाहे हजार बनाऊँ, चाहे एक लाख बनाऊँ, रेंट क्या जाएगा? सेम। इंटरेस्ट क्या जाएगा? सेम। ये कौन सी कॉस्ट हो गई? Fix cost. कौन सी कॉस्ट हो गई? Fix cost. तो फिक्स कॉस्ट कौन सी होती है? ठीक है, जो आउटपुट के हिसाब से वेरी नहीं करती। लेकिन रॉ मटेरियल, इलेक्ट्रिसिटी जितनी यूनिट्स में बनाऊँगा उतनी लगेगी, कम लगेगी, उतनी लगेगी। तो fix cost do not vary with the level of output. Fix cost do not vary with the level of output. ठीक है, फिक्स कॉस्ट आउटपुट के हिसाब से वेरी नहीं करती। वेरिएबल कॉस्ट को क्या बोलते हैं? Variable cost are those cost, variable cost are those cost which vary with the level of output. Vary का मतलब पता है ना क्या होता है? चेंज। वेरिएबल कॉस्ट आउटपुट के हिसाब से वेरी करती है। वेरी का मतलब क्या होती है? चेंज। फिक्स कॉस्ट आउटपुट के हिसाब से चेंज नहीं होती। अच्छा बताओ, मेरी फैक्ट्री बंद पड़ी है, क्या रेंट लगेगा नहीं लगेगा? इंटरेस्ट लगेगा नहीं लगेगा? लगेगा। तो fix cost never become zero, it never become zero even, even production become zero. चाहे प्रोडक्शन जीरो हो जाए लेकिन फिक्स कॉस्ट कभी जीरो नहीं होती। लेकिन वेरिएबल कॉस्ट क्या होती है? Variable cost become zero, variable cost become zero when production become zero. ठीक है जी। अच्छा, फिक्स कॉस्ट का एक और नाम क्या होता है? ओवरहेड कॉस्ट कहते हैं इसे। क्या नाम देते हैं इसे? Overhead cost. वेरिएबल कॉस्ट का एग्जांपल क्या होता है? प्राइम कॉस्ट कहते हैं, इसका दूसरा नाम या डायरेक्ट कॉस्ट भी कहते हैं वेरिएबल को। सिक्सटी वाले नोट्स है।
अब दोनों की डायग्राम की शेप भी देखो। हाँ जी सर, बोलिए।
सर इलेक्ट्रिसिटी बिल किसमें आएगा, वेरिएबल कॉस्ट के अंदर?
इलेक्ट्रिसिटी बिल वेरिएबल में आएगा ना, जितनी ज्यादा प्रोडक्शन करेंगे उतनी ज्यादा क्या आएगा, इलेक्ट्रिसिटी बिल। ठीक है।
ठीक है सर।
अच्छा, एक क्वेश्चन गवर्नमेंट स्कूल के पेपर में भी आया है, इसका वन मार्कर नहीं। सैलरी ऑफ परमानेंट एम्प्लॉय कौन सी में आएगा, फिक्स में आएगा, वेरिएबल में आएगा? फिक्स में। Salary of permanent employ variable में आएगा, फिक्स में आएगा? फिक्स में। अच्छा देखो, मैं आप लोगों को एक एग्जांपल लेके चलता हूँ, सुनना। <clears throat> अ, क्या बताने जा रहा था, एक मिनट, इसका नाम, हम्म, आप लोगों को अगर इसका थोड़ा सा भी समझना है ना, एक्सप्लिसिट को देखो सिंपल। एक्सप्लिसिट ई, ई का मतलब क्या होता है, एक्सटर्नल, बाहर लोगों को खर्च की जाती है। आई का मतलब क्या होता है, इंटरनल। तो ये पेमेंट जो दी जाती है आउटसाइडर को दी जाती है सर्विस हायर के लिए। और इम्प्लिसिट कॉस्ट कौन सी होती है, जो सेल्फ सप्लाइड होती है ओनर की। एक्सप्लिसिट कॉस्ट देखो जी, एक्सप्लिसिट कॉस्ट एक्चुअल में हम खर्च करते हैं, क्या करते हैं एक्चुअल में खर्च, जबकि इम्प्लिसिट कॉस्ट, इम्प्लिसिट कॉस्ट हम एक्चुअल में खर्च नहीं करते। एक इम्प्लिसिट का एग्जांपल देखो, interest on capital, rent of own land. Explicit का एग्जांपल क्या है, वेजेस जो दे रहे हैं, रेंट जो दे रहे हैं, इंश्योरेंस प्रीमियम, ये सारा क्या होगा, एक्सप्लिसिट। अच्छा जल्दी से देखो, फिक्स कॉस्ट। हाँ बच्चों, फिक्स कॉस्ट का एग्जांपल क्या होता है, कहता है जितना मर्जी मैं आउटपुट बनाऊँ, जितना मर्जी मैं क्या बनाऊँ, आउटपुट, फिक्स कॉस्ट क्या रहेगी हमेशा सेम। तो इसकी शेप क्या बनेगी, पैरेलल टू एक्स एक्सिस।
फिक्स कॉस्ट क्या बनती है? Parallel to X axis. Variable cost, variable cost कैसे बनती है? इनवर्स एस शेप। क्या बनती है variable cost? Inverse S shape, उल्टा एस बनती है। वेरिएबल कॉस्ट क्या बनते हैं? इनवर्स एस शेप, उल्टा एस कहते हैं। बता ये किसका डायग्राम है? फिक्स कॉस्ट का, तो यहाँ फिक्स कॉस्ट लिख दो, नीचे आउटपुट। ये वेरिएबल कॉस्ट का है तो यहाँ वेरिएबल कॉस्ट, नीचे आउटपुट। नोट कर लिया? जल्दी से कर लो नोट फटाफट। एक मिनट हो गया। हाँ अच्छा, अब ये क्वेश्चन आता है, ये इनवर्स एस शेप क्यों बनता है? स्टार्टिंग में वेरिएबल कॉस्ट इंक्रीज करते हैं किस रेट से? डिमिनिशिंग रेट से। तुम सबने लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोडक्शन पढ़ा है? प्रोडक्शन बढ़ती है, तो जब प्रोडक्शन बढ़ेगी यानी फर्स्ट फेज होगी इंक्रीजिंग रिटर्न्स टू फैक्टर, तब तक ये बढ़ेगी किस रेट से? डिमिनिशिंग रेट से। लेकिन जैसे ही डिमिनिशिंग रिटर्न्स टू फैक्टर आ जाएगा तो वेरिएबल कॉस्ट इंक्रीज करेगी किस रेट से? इंक्रीजिंग रेट से। समझ आ गया? पक्का? जब इंक्रीजिंग रिटर्न्स टू फैक्टर होता है यानी प्रोडक्शन बढ़ती है, वहाँ तक ये खर्चा बढ़ता है, लेकिन किस रेट से बढ़ता है? कम रेट से। जब प्रोडक्शन कम होने लग जाती है तो खर्चा बढ़ता है और किस रेट से बढ़ता है? इंक्रीजिंग रेट से। इस वजह से ये इनवर्स एस शेप बनती है। ओके, हाँ जी, समझ आ गया? चलें आगे।
अच्छा टीसी टीसी को क्या बोलते हैं? Total variable cost plus total fix cost. क्या बोलते हैं टीसी को? Total fix cost plus total variable cost. बच्चों डायग्राम में देखो, हमें पता है वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स कॉस्ट क्या होते हैं? सेम। तो फिक्स कॉस्ट हमेशा सेम रहती है, पैरेलल टू क्या बनेगी? X axis. Fix cost हमेशा सेम रहती है, पैरेलल टू क्या बनेगी? X axis. Variable cost inverse S shape बनता है, ये तो इनवर्स एस शेप हो गई। अब एक चीज ध्यान रखना, at zero level of output, at zero level of output, zero level पे टीसी और टीएफसी क्या होते हैं? सेम। जीरो लेवल पे टीसी और टीएफसी क्या होते हैं? सेम। जब जीरो लेवल पे टीसी और टीएफसी सेम होते हैं तो याद रखना टीसी कहाँ से स्टार्ट होता है? यहाँ से। जीरो लेवल पे टीसी और टीएफसी क्या होते हैं? सेम। यानी टोटल कॉस्ट किसके बराबर होती है? टोटल फिक्स कॉस्ट के। इसलिए टीसी हमेशा यहाँ से स्टार्ट होता है। समझ आ गया? पक्का? और ये कैसी शेप बनती है वो क्लियर है? Inverse S shape. हाँ जी, समझ आ गया ये डायग्राम पूरा? ठीक है। और एक चीज ध्यान रखना, इन दोनों का जो बीच का गैप होता है हमेशा इक्वल रहता है, क्योंकि इनका गैप क्या होता है? टीएफसी। टीएफसी की shape parallel to X axis होती है, लेकिन वो इन दोनों के बीच का डिफरेंस होता है। अब बात करते हैं किसकी? एएफसी की। किसकी बात करते हैं? एएफसी। एएफसी की फुल फॉर्म क्या होती है? एवरेज फिक्स कॉस्ट, यानी इसे क्या बोलते हैं? पर यूनिट फिक्स कॉस्ट। क्या बोलते हैं? Per unit fix cost. इसका फॉर्मूला क्या होता है? टीएफसी अपॉन आउटपुट। क्या फॉर्मूला होता है इसका? TFC upon output. बच्चों देखो, आउटपुट जीरो वन टू थ्री है। कितना आउटपुट? जीरो वन टू थ्री है। फिक्स कॉस्ट हमेशा सेम रहती है, sixty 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 sixty. Fix cost हमेशा क्या रहती है? Same, sixty sixty sixty. AFC हमने निकाला, क्या निकाला? एएफसी। एएफसी कैसे निकाला बताओ? TFC upon output. Sixty upon zero क्या आएगा? डैश। जीरो से कुछ भी डिवाइड करो इन्फिनिटी होता है, डैश आएगा। Sixty upon one sixty, sixty upon two thirty, sixty upon three twenty. तो आप एक चीज देखो, आउटपुट बढ़ रहा है, एएफसी क्या हो रहा है? डिक्रीज। आउटपुट बढ़ रहा है, एएफसी क्या हो रहा है? डिक्रीज। दोनों में इनवर्स है, डायरेक्ट रिलेशन है, इनवर्स। जब इनवर्स है तो स्लोप कैसा बनेगा? डाउनवर्ड।
ये मेरा एएफसी है, ये क्या मेरा एएफसी। कैसी शेप लेता है एएफसी? Downward sloping. कैसी शेप लेता है AFC? Downward sloping. Never touches, never touches X axis and Y axis. <laughs> कभी भी ये एक्स एक्सिस को और वाई एक्सिस को टच नहीं करता। कौन टच नहीं करता? एएफसी। याद रखना एएफसी कभी भी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को टच नहीं करता। तीसरी चीज, शेप क्या होती है इसकी? Rectangular hyperbola. अच्छा, ये कभी टच क्यों नहीं करता? क्योंकि एएफसी कभी जीरो नहीं होता तो एक्स एक्सिस टच नहीं करेगा, और जीरो लेवल पे इन्फिनाइट होता है इसलिए वाई एक्सिस को टच नहीं करता। ठीक है, अब बताइए रेक्टेंगुलर हाइपरबोला क्यों बनता है? देखो इसके नीचे जितने भी रेक्टेंगल का एरिया बनेगा हमेशा क्या बनेगा? सेम। ये मैं बना, ये मत बनाना, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, आप मत बनाना, आप बस शेप, ये सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूँ। सिक्सटी पे वन आउटपुट, सेकंड आउटपुट पे कितना है? थर्टी, तो सिक्सटी अपॉन वन कितना हो गया? सिक्सटी। थर्टी इंटू टू कितना हो गया? सिक्सटी। तो इसके नीचे जितने भी रेक्टेंगल बनेंगे उसका एरिया हमेशा क्या होगा? सेम, इसलिए वो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होता है। और एक लाइन याद रखना इसके लिए, AFC decreases with the increase in output, ये लाइन याद रखना, AFC decreases with the increase in output. AFC decrease करता है with the increase in output. <clears throat> बना लिए, ठीक है जी। अब आ जाओ एवीसी, फुल फॉर्म क्या होती है एवीसी की? Average variable cost. Formula क्या होता है इसका? Total variable cost upon output. इसे क्या बोलते हैं? Per unit variable cost. क्या बोलते हैं? Per unit variable cost. इसकी जो शेप बनती है वो कैसे बनती है? U shape. AVC curve क्या होता है? यू शेप होता है। सर यू शेप क्यों होता है? मैं भी आपको आगे भी पढ़ाऊँगा। देखो पहले एक मिनट सारी बताता हूँ यू शेप क्या होता है। अच्छा एसी, एसी, एसी का दू-, दूसरा नाम क्या होता है? एटीसी। एवरेज कॉस्ट या क्या बोलते हैं? Average total cost. इसका फॉर्मूला क्या होता है? टीसी अपॉन में आउटपुट।
क्या फॉर्मूला होता है इसका? टीसी अपॉन में आउटपुट। ठीक है जी, फॉर्मूला क्या होता है? टीसी अपॉन में आउटपुट। अब एक चीज देखो, टीसी का फॉर्मूला क्या होता है? टीएफसी प्लस टीवीसी। क्या फॉर्मूला होता है टीसी का? TFC plus TVC. सबको मैंने आउटपुट से क्या कर दिया? डिवाइड। सबको मैंने आउटपुट से क्या कर दिया? डिवाइड। सबको आउट। अच्छा बताओ, टीसी अपॉन आउटपुट क्या हो गया? एसी और एटीसी हो गया। टीएफसी अपॉन आउटपुट क्या हो गया? एएफसी। टीवीसी अपॉन आउटपुट क्या हो गया? एवीसी। तो हमने एक फॉर्मूला सीख लिया एसी का। एक और फॉर्मूला क्या होता है? AFC plus AVC. क्या फॉर्मूला होता है एसी का? AFC plus AVC. हाँ जी, क्लियर है? ठीक है, एसी का फॉर्मूला क्या होता है? AVC plus AFC. अब देखो, <clears throat> AC की जो शेप होती है वो भी क्या होती है? U shape. इन दोनों का रीजन क्या होगा यू शेप का? Due to law of variable proportion. Due to law of variable proportion. वो कैसे, वो भी बता रहा हूँ। Due to law of variable proportion. अच्छा अच्छा, एक लास्ट इसमें क्या आता है? एमसी। एमसी की फुल फॉर्म क्या होती है बताओ? मार्जिनल कॉस्ट। क्या होती है? Marginal cost. MC का फॉर्मूला क्या होता है बताओ? T C N minus T C N minus one. क्या फॉर्मूला होता है एमसी का? T C N minus T C N minus one. हाँ, टीसी की जगह मैं TVC N plus TFC N लिख सकता हूँ, नहीं लिख सकता बताओ? लिख सकता हूँ। और टीसी एन माइनस वन की जगह TFC N minus one plus TVC N minus one लिख सकता हूँ, नहीं लिख सकता बताओ? लिख सकता हूँ। मैंने ब्रैकेट खोला, TVC N plus TFC N minus में TFC N minus one minus में टीवीसी एन माइनस वन। बताओ फिक्स कॉस्ट हमेशा क्या रहती है? सेम। फिक्स कॉस्ट हमेशा क्या रहती है? सेम। जब फिक्स कॉस्ट हमेशा सेम रहती है तो चाहे मैं एक यूनिट बनाऊं चाहे दो बनाऊं, फिक्स कॉस्ट क्या रहेगी हमेशा? सेम। क्या हो गई? कैंसिल आउट हो गई।
फिक्स कॉस्ट हमेशा सेम रहती है, चाहे मैं एक यूनिट बनाऊँ चाहे दो यूनिट बनाऊँ, कैंसिल हो गई। तो एमसी का एक फॉर्मूला क्या बना, TC N minus TC N minus one. और दूसरा फॉर्मूला क्या बना एमसी का, TVC N minus TVC N minus one. यानी एमसी जो होता है वो टीवीसी का भी डिफरेंस होता है और एमसी टीसी का भी। एमसी किसका डिफरेंस होता है, टीसी का भी और टीवीसी। तो हम बोल सकते हैं एमसी is the, लिख दो, MC is the difference of, MC is the difference of TVC और टीसी। एमसी टीवीसी और टीसी दोनों का डिफरेंस होता है, ठीक है जी। ये भी इसकी शेप भी क्या होती है एमसी की भी यू शेप, इसकी शेप भी क्या होती है यू शेप। क्यों? Due to law of variable. अब लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन के साथ इनका रिलेशन क्यों होता है, यू शेप क्यों बनती है, तो उसका लॉजिक भी बता रहा हूँ, समझ आ गया। अब ये सारी यू शेप क्यों बनती है, आपने प्रोडक्शन चैप्टर पढ़ा है, प्रोडक्शन चैप्टर में आपने पढ़ा होगा एमपीपी पहले बढ़ता है फिर एमपीपी क्या होती है, कम हो जाती है, पढ़ा है ना। तो जहाँ तक प्रोडक्शन बढ़ती है वहाँ तक खर्चा क्या हो रहा है, कम। जब प्रोडक्शन मैक्सिमम हो जाती है खर्चा क्या होता है, मिनिमम। और जब प्रोडक्शन कम हो जाती है खर्चा क्या होता है, बढ़ जाता है, ठीक है। इस वजह से ये यू शेप बनती है सारी। तो आप लिखोगे क्या, due to law of proportion, और रीजन क्या लिखोगे, एवीसी फॉल कब तक फॉल करेगी, when there is increasing return to factor. AVC rise when there is diminishing returns to factor. बस सिंपल ये लाइन। ओके, अब रिलेशनशिप चालू करते हैं। हम्म, एक चीज याद रखना, फर्स्ट लेवल पे, कौन से लेवल पे, फर्स्ट लेवल पे, ये रूल याद रखना, न्यूमेरिकल में बहुत यूज होगा। एमसी और टीवीसी सेम होते हैं। कौन से लेवल पे सेम होते हैं, फर्स्ट लेवल पे एमसी और टीवीसी। टीवीसी किसका समेशन होता है, एमसी का। और टीसी, टीसी भी किसका समेशन है, एमसी का। टीवीसी भी क्या, एमसी का समेशन, क्योंकि एमसी इनका डिफरेंस है, इनका समेशन का, तो दोनों निकल जाएँगे। पहले हमेशा इसको प्रेफरेंस देना, फिर टीसी का देना। अच्छा, हाँ, अब बात करते हैं रिलेशन की। तो देखो, पहले हम एबीसी बनाते हैं, कटोरे वाला डायग्राम, फिर एसी बनाते हैं, ठीक है। बताओ, पहले एबीसी, पहले हमने क्या बनाया, एबीसी, दूसरा क्या बनाया हमने, एसी। पहला कटोरा एबीसी का था, दूसरा कटोरा किसका था, एसी का, ठीक है जी। अच्छा तुम बताओ, एसी और एबीसी का डिफरेंस क्या होता है, अभी हमने पढ़ा है, एएफसी होता है। इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या होता है, एएफसी। और अभी मैंने तुम्हें एक लाइन बताई थी, क्या लाइन बताई थी, एसी का फॉर्मूला क्या होता है, एबीसी प्लस एएफसी। तो इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस होता है वो क्या होता है, एएफसी।
बताओ एएफसी कभी जीरो होता है? तो ये नेवर इंटरसेक्ट ईच अदर, कभी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेंगे। They come closer to each other but they never intersect each other because AFC never become zero. Fix cost positive है तो एएफसी कभी जीरो होगा ही नहीं, ठीक है। और दूसरा लॉजिक क्या बताओगे? दूसरा लॉजिक क्या होता है? एएफसी क्या करता है? डिक्रीज। बढ़ने पे एएफसी डिक्रीज होता है, यानी ये दूसरे एक दूसरे के क्या होते हैं? पास, लेकिन कभी इंटरसेक्ट नहीं करते। हाँ जी, तो ये डायग्राम किसका है बताओ? एसी, एवीसी और एएफसी का। ये किसका डायग्राम है? एसी, एवीसी और एएफसी, ठीक है जी। अब एमसी भी आ गया इसमें। एमसी देखो क्या करता है, इनके मिनिमम पॉइंट पे इंटरसेक्ट करता है। कहां पे कट करता है? मिनिमम पॉइंट पे। याद रखना कौन से पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगा एमसी? मिनिमम पॉइंट पे, ठीक है। एमसी दोनों के मिनिमम पॉइंट पे क्या करेगा? इंटरसेक्ट करेगा। एमसी क्या करेगा? दोनों के मिनिमम पॉइंट पे क्या करेगा? इंटरसेक्ट करेगा। अब रिलेशन, पहला रिलेशन एवीसी और एमसी में क्या होता है, जल्दी से बताओ। एवीसी और एमसी में क्या रिलेशन होता है? स्टार्टिंग में एमसी कम है किससे? एवीसी से। एमसी कम है किससे? एवीसी से। जब एमसी कम है एवीसी से, एवीसी क्या कर रहा है? फॉल। एमसी कम है किससे? एवीसी से। एवीसी क्या कर रहा है? फॉल। फिर देखो एमसी और एवीसी दोनों क्या हो रहे हैं? इक्वल। एमसी और एवीसी दोनों क्या हो रहे हैं? इक्वल। वहां पे एवीसी क्या है? Minimum and constant. यहां तक ओके है। फिर देखो एमसी ज्यादा है किससे? एवीसी से। एवीसी क्या कर रहा है? राइज। ये किसका रिलेशन था इस डायग्राम में? एमसी और एवीसी। और पहले वाला किसका था? AC and AVC. अच्छा, इसी डायग्राम में एक और रिलेशन क्या है? एसी और एमसी का, बिल्कुल सेम है, बिल्कुल सेम। देखो स्टार्टिंग में एमसी कम है किससे? एसी से, तो एसी क्या कर रहा है? फोर। फिर एमसी और एसी क्या हो रहे हैं? इक्वल। एमसी और एसी क्या हो रहे हैं? इक्वल। एसी क्या है? Minimum and constant. MC ज्यादा है किससे? एसी से, तो एसी क्या कर रहा है? राइज।
एसी एमसी का हो गया, एवीसी एमसी का हो गया, और पहला किसका था? एसी और एवीसी का, कि उनके बीच का गैप क्या होता है? एएफसी। यहाँ तक ओके है, सारा रिलेशन समझ आ गया? ठीक है। अब लास्ट इस चैप्टर में जो रिलेशन है ये क्लियर है। अच्छा, कई बुक्स में ना ये लाइन भी लिखी है, देखो कहता है AVC and MC both are U shape. ये रिलेशन तो नहीं है लेकिन सिमिलैरिटी में लिख सकते हो, ऐसे ही एसी एमसी लिख सकते हो, दोनों यू शेप है। और एक ये भी लिखा है AVC and MC both are derive from, both are derive from TVC. ऐसे एसी एमसी में लिख सकते हो, दोनों किससे डिराइव हुए हैं? टीसी से। ठीक है जी, ये रिलेशन नहीं है, पॉइंट लिखा है संदीप गर्ग में तो मैंने बता दिया। ओके है, अब एक लास्ट डायग्राम, चैप्टर खत्म। ओके है, पूरा क्लियर हो गया अब तो चैप्टर। लास्ट है टीसी और एमसी में क्या रिलेशन होता है या टीवीसी और एमसी में। देखो जी, देखो जी, ये हमारा वेरिएबल कॉस्ट होता है उल्टा एस, ये हमारा टीसी होता है उल्टा एस, और ये क्या बनता है हमारा एमसी। ठीक है जी, एक चीज देखो, यहाँ टीसी या टीवीसी, सबसे पहला पॉइंट टीवीसी पहले इंक्रीज करता है, किस रेट से इंक्रीज करता है? डिमिनिशिंग रेट से। कब? जहाँ तक एमसी क्या कर रहा है? फॉल। देखो जहाँ तक एमसी फॉल कर रहा है वहाँ तक ये इंक्रीज कर रहा है, किस रेट से? डिमिनिशिंग रेट से। फिर वेरिएबल कॉस्ट इंक्रीज करता है किस रेट से? कांस्टेंट रेट से, जहाँ पे एमसी क्या हो रहा है? कांस्टेंट। फिर ये इंक्रीज कर रहा है किस रेट से? इंक्रीजिंग रेट से, जहाँ पे एमसी क्या कर रहा है? राइज। जहाँ ये राइज कर रहा है वहाँ ये इंक्रीज कर रहा है इंक्रीजिंग रेट से, जहाँ ये कांस्टेंट हो रहा है वहाँ ये इंक्रीज कर रहा है कांस्टेंट रेट से, जब ये फॉल कर रहा है तो ये इंक्रीज कर रहा है किस रेट से? डिमिनिशिंग रेट से। समझ आ गया पक्का? तो जैसे टीवीसी का है ऐसे टीसी का है। अगर टीसी का पूछ ले तो टीसी के साथ भी ये MC fall, TC increase at diminishing rate, MC constant, TC increase at constant rate, MC rise, TC increase at increasing rate. ये कम पूछा जाता है, सबसे ज्यादा ये वाला पूछा जाता है, सबसे ज्यादा ये या एएफसी।